सो गाइस यहाँ तक का हमारा हो चुका है, यहाँ पे इमुलेटर हमारा रन हो गया है। एंड अब क्या करके देख लेते हैं, यहाँ पे ये करके देख लेते हैं अपना टेस्ट। एंड यहाँ पे आप देख सकते हो हमारा क्या हो चुका है, ओवरफ्लो मेन्यू यहाँ पे क्या हो रहा है, शो हो रहा है। एंड यहाँ पे गाइस सिंपल इसे क्या करके देख लेते हैं, क्लिक करके देख लेते हैं। तो यहाँ पे क्या आ गई हमारी अबाउट आ गया है। एंड यहाँ पे गाइस सिंपल जब मैं अबाउट पे क्लिक करूंगा तो यहाँ पे क्या आ गया है, हमारी ओवरफ्लो मेन्यू आ चुका है, जो हमारी फ्रेगमेंट थी सॉरी वो आ गई है। ओके, आप बैक करोगे तो किस पे आ गई, हमारी टाइटल फ्रेगमेंट पे आ गई है। तो यहाँ पे गाइस ये क्या हो गया हमारा यहाँ पे सक्सेसफुल हो चुका है। सिंपल जो हमारी फ्रेगमेंट है ये क्या हो रही है, अच्छे से रन हो रही है without any issue. Okay, and एक चीज़ और गाइज आप लोगों को इस पॉइंट ऑफ टाइम पे एक चीज़ और पूछनी चाहिए, आपके दिमाग में आना चाहिए कि आपको पूछना चाहिए सर जितने भी हमारी और फ्रेगमेंट्स हैं राइट, ये आप देखोगे सब में क्या है, एक्शन से कनेक्टेड है। टाइटल फ्रेगमेंट हो, गेम फ्रेगमेंट हो, गेम ओवर फ्रेगमेंट हो एंड गेम वन फ्रेगमेंट हो। लेकिन जो हमारी अबाउट फ्रेगमेंट है ये किसी एक्शन से कनेक्ट नहीं है। तो आपको ये दिमाग में ये आना चाहिए कि सर ये नेविगेट फिर कैसे हो रही है जब हमारे कोई एक्शन बटन यहाँ पे है ही नहीं कनेक्ट, राइट। तो गाइस इस चीज़ का हमेशा ध्यान रखना, क्योंकि हम यहाँ पे मेन्यू यूज़ कर रहे हैं, क्योंकि मुझे इसे गाइड नहीं करवाना है। मुझे डायरेक्टली क्या चाहिए, मुझे चाहिए कि डायरेक्ट डेस्टिनेशन पे जाए, मतलब जिस चीज़ पे मुझे जो फ्रेगमेंट चाहिए वो डेस्टिनेशन चाहिए। और जो होम फ्रेगमेंट है वो ऑलरेडी मुझे सेटअप पता है कि, क्योंकि जब आप देखो गाइस जब हमने डायरेक्टली सेंड कराया किसी चीज़ को, राइट, तो जो हमारी टाइटल फ्रेगमेंट गेम फ्रेगमेंट है इनमें क्या है, जो स्टैक बिल्ड हो रही है वो हॉरिजॉन्टली बिल्ड हो रही है। कैसे, टाइटल फ्रेगमेंट में, फिर गेम फ्रेगमेंट में, फिर जो भी हमारी दो दो अलग फ्रेगमेंट है उसमें। लेकिन जो हमारी अबाउट फ्रेगमेंट है उसमें क्या हो रहा है कि टाइटल फ्रेगमेंट से सीधा जंप हो रही है हमारी अबाउट फ्रेगमेंट में। तो जो टाइटल फ्रेगमेंट और अबाउट फ्रेगमेंट है उसके बीच में है क्या, सिर्फ एक ही तो स्टैक में सिर्फ यही दो हैं। तो चाहे आप उसमें अप बटन करो या बैक बटन करो, दोनों में क्या खुलेगा, हमारा टाइटल फ्रेगमेंट खुलेगा। एंड इसमें हमें कोई एक्शन की ज़रूरत नहीं है, ओके, क्योंकि हम डायरेक्टली किस पे सेंड कर रहे हैं, डेस्टिनेशन पे सेंड कर रहे हैं। तो इसलिए क्या है, यहाँ पे हमारे पास थोड़ा सा बेनिफिट है एंड हमें थोड़ा सा यहाँ पे कम हेडेक इंप्लीमेंट होता है। ओके, तो गाइस यहाँ तक का क्या हो गया, अबाउट फ्रेगमेंट कंप्लीट हो चुका है, हमने इंप्लीमेंट कर दिया क्या अपना अबाउट फ्रेगमेंट। आपको यहाँ तक का कोड गाइड डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। एंड इस चीज़ का गाइस ध्यान रखना, मैं फिर बता रहा हूँ, अब जो कोड है सिंपल वो ब्रांचेस में है, तो आपको ब्रांचेस में जो इसकी गिटहब पे ब्रांचेस होती हैं सिंपल आप उस पर मैंने स्टेप वाइज कर दिया है, स्टेप वन स्टेप टू, तो यहाँ पे हमारा क्या कंप्लीट है, स्टेप फाइव है ये अबाउट फ्रेगमेंट। तो वहाँ पे उसके आपको जो जो कोड चेंज है आपको सब मिल जाएंगे। ओके, अब अलग से नहीं है, सिंपल एक प्रोजेक्ट के जितने भी सॉल्यूशन होंगे वो उसी में आ जाएंगे, ताकि आप लोगों को भी आसानी हो क्या सॉल्यूशन फाइंड करने में एंड कोड कंपेयर करने में।
अब किस पे चलते हैं गाइस, नेक्स्ट पार्ट पे चलते हैं। सो गाइस यहाँ तक का तो हमारा जो पार्ट था वो कंप्लीट हो चुका है, राइट। अब किस पे चलते हैं, हमने नेक्स्ट पार्ट पे चलते हैं। एंड यहाँ पे गाइस हमने क्या क्या सब कर लिया है, आपने नेविगेट कर लिया है, फ्रेगमेंट सेट कर लिया है, सारे पार्ट कर लिए हैं, राइट। अब गाइस मैंने आपको स्टार्टिंग में कुछ क्या बताए थे, जो हमारे यहाँ पे हमने डिपेंडेंसी ऐड करी थी, मैंने आपको बताया था स्टार्टिंग में कि गाइस हमें क्या करना है, एक सेफ गार्ड्स सेफ आर्ग्स होता है उस पर और काम करना है। अब गाइस समझ लेते हैं सेफ आर्ग्स बेसिकली है क्या एंड हम उसे यूज़ क्यों करते हैं, क्योंकि ये क्या है गाइस बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है एंड ये क्या है हम आगे बहुत यूज़ करने वाले हैं एंड बहुत इंपॉर्टेंट आपके डेवलपमेंट साइकिल में ये इंपॉर्टेंट रहता है। तो इसको देख लेते हैं कि हम navigation में क्यों यूज़ करते हैं एंड बेसिकली इसका यूज़ क्या होता है। तो बेसिकली सेव आर्ग्स आप समझ लो कि जैसे हम बंडल होता है, राइट, तो इसके बारे में बात कर लेते हैं। बंडल के बारे में जो हमारा Android Bundle होता है एंड जो हमारा Android Bundle है गाइस वो मैं ऑलरेडी आपको बहुत पहले भी हम डिस्कस कर चुके हैं कि ये Android Bundle बेसिकली वर्क कैसे करता है हमारा, कि किस में वर्क करता है, की वैल्यू पेयर में वर्क करता है, राइट। ये चीज़ ऑलरेडी हम समझ चुके हैं कैसे वैल्यू स्टोर करता है हमारी। तो हमारा जो बेसिकली गाइस अभी तक हम navigation कर रहे थे वो किस पे वर्क करता है, हमारे Android Bundle पे वर्क करता है। जो हमारे आर्ग्यूमेंट्स होते हैं उसे सेव करता है किसमें, Android Bundle में की वैल्यू पेयर से। अब गाइस ये से हमें ये तो पता है कि ठीक है कि Android Bundle में सेव करता है, बट हमें ये भी पता है कि यहाँ पे जो हमारी की स्ट्रिंग वैल्यू होती है वो किससे अटैच होती है, हमारे Android Bundle से अटैच होती है। एंड बेसिकली ये क्या होती है हमारी एक, आप इसे कुछ भी एक सीरियलाइज डेटा स्ट्रक्चर बोलो, एरे लिस्ट बोलो, कुछ भी एक डिक्शनरी बोलो, बेसिकली ये किससे अटैच होती है, हमारे की स्ट्रिंग से अटैच होती है। और जो हमारी डिक्शनरी होती है उसमें क्या होती है, वैल्यू स्टोर होती है। तो यहाँ पे क्या हो गया, हमारी की वैल्यू पेयर यहाँ पे हमारा क्या होता है, क्रिएट हो जाता है, जिसे हम क्या करते हैं, यूज करते हैं जो बहुत ही प्रिमिटिव इंफॉर्मेशन होती है उसे स्टोर करवाने के लिए। अब गाइस यहाँ पे जो हमारा वैल्यू होती है जो हम स्टोर करवाते हैं यहाँ पे, जो हमारी वो प्रिमिटिव डेटा टाइप्स के होते हैं, राइट, जो हमारी की होती है, अब वो क्या क्या हो सकती है, एरे टाइप की, इंटीजर टाइप की, करेक्टर टाइप की, character sequence, array sequence, right, array हो सकती है। तो ये क्या होते हैं हमारे जो बेसिकली इसमें बंडल में सेव करवाते हैं ये इस टाइप के सेव होते हैं। हमारी सिंपल क्या होते हैं, प्रिमिटिव डेटा टाइप ही सेव होता है इसमें, राइट। ये चीज़ गाइस ऑलरेडी हम प्रीवियस वीडियोस में क्या कर चुके हैं, कवर कर चुके हैं। अब जब ये चीज़ जो हम बंडल आर्ग्यूमेंट है ये इसमें इम्प्लीमेंट करेंगे, मतलब आर्ग्यूमेंट बेसिकली मतलब गाइस क्योंकि मुझे क्या इम्प्लीमेंट करना है, अब बेसिकली हमारा एम क्या है कि हमने कोई गेम जीता, राइट, आपने कोई गेम जीता, अब ज़रूरी नहीं है आपको जीतने के बाद ये भी पता लगाना है कि हमने कितने क्वेश्चंस दिए, कितने क्वेश्चंस हमने आंसर करे एंड कितने उसमें से सही थे, राइट। आपको ये शेयर करना है किसी के साथ अपने ऐप के बाहर।
किसी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म हो जाए या किसी पे भी, राइट। तो उसमें आपको स्टैट्स चाहिए होंगे। तो स्टैट्स के लिए हम यहाँ पे क्या पास करेंगे, आर्ग्यूमेंट पास करेंगे कि कितने हमारे यहाँ पे बेसिकली कितने क्वेश्चंस हमारे उसने दिए एंड कितने हमारे सही हुए, कितने गलत हुए, राइट। तो गाइस इसमें आप ये सोचो, जैसे हम यहाँ पे फ्रेगमेंट टू फ्रेगमेंट नेविगेट कर रहे हैं, तो हमारे यहाँ पे क्या है, एक फ्रेगमेंट ए है एंड एक फ्रेगमेंट बी है। अब मुझे यहाँ से क्या करना है, अपने जो आप इसे समझ लो एक तरीके से फ्रेगमेंट ए हमारी क्या है, गेम वाली है, जो हमारी गेम फ्रेगमेंट थी, और फ्रेगमेंट बी क्या है, one fragment, right, game one fragment. अब गाइस मुझे यहाँ से जो हमारी गेम फ्रेगमेंट है उससे जो हमारा डेटा कलेक्ट हुआ है, राइट, जो हमारे क्वेश्चन आंसर्स हुए हैं, जो जहाँ वो रॉन्ग हुए हैं, वो गलत हुए हैं, राइट, टोटल क्वेश्चन चाहिए एंड टोटल राइट आंसर्स चाहिए उसमें, वो मुझे इन्फॉर्मेशन कहाँ आगे बढ़ानी है, राइट, फ्रेगमेंट बी में। तो उसके लिए गाइस हम यहाँ पे क्या यूज़ करते हैं, की वैल्यू पेयर यूज़ करते हैं। एंड बेसिकली यहाँ पे जो हमारा बंडल होता है, हम क्या क्रिएट कर देते हैं, यहाँ पे आर्ग्यूमेंट बंडल का एक बेसिकली इंस्टेंस क्रिएट कर देते हैं, किसमें, अपनी फ्रेगमेंट ए में। अब जब फ्रेगमेंट ए में हमने आर्ग्यूमेंट का एक इंस्टेंस क्रिएट कर लिया, उस इंस्टेंस में हम क्या करते हैं, जो हमारी की होती है वो इनपुट कर देते हैं। तो यहाँ पे क्या हो गई, हमारी की आ गई। की में क्या आ गया, हमारा कंटेंट आ गया। अब वो कंटेंट आप कुछ भी इनपुट कर लो। उसके बाद जो हमारी वैल्यू होती है की वैल्यू पेयर का, यहाँ पे क्या कर लेते हैं, हम क्रिएट कर देते हैं। यहाँ पे क्या क्रिएट कर दी मैंने, वैल्यू क्रिएट कर दी है। अब जब गाइज मैंने यहाँ पे फ्रेगमेंट ए में क्या क्रिएट कर दी, पहले एक इंस्टेंस क्रिएट कर दिया आर्ग्यूमेंट बंडल का, जो कौन सी हमारी बंडल क्लास से ले रहा है, ओके, एंड फिर उसमें की एंड वैल्यू पेयर क्या कर दिए हैं, इनपुट कर दिए हैं। अब जब मैंने की एंड वैल्यू पेयर इनपुट कर दिए हैं तो गाइज मैं क्या कर सकता हूँ, यहाँ पे मैंने क्या कर दिया, एक इंस्टेंस क्रिएट कर दिया फ्रेगमेंट बी में, राइट, फ्रेगमेंट का फ्रेगमेंट बी। अब गाइस ये चीज़ का ध्यान रखना आप, ये कहाँ क्रिएट करा है हमने, जो आर्ग्यूमेंट बंडल क्रिएट करा है, ये क्रिएट करा है हमने फ्रेगमेंट ए में। और जो अब हम यहाँ पे क्या कर रहे हैं, यहाँ पे जो इसका गाइस इंस्टेंस क्रिएट कर रहे हैं फ्रेगमेंट का, वो किस में कर रहे हैं, फ्रेगमेंट बी में। अब यहाँ पे बेसिकली क्या करा है गाइस, मैंने यहाँ पे आर्ग्यूमेंट पास कर दिए हैं। जो आर्ग्यूमेंट मैंने की वैल्यू पेयर कहाँ फ्रेगमेंट ए में क्रिएट करा था, वो मैंने किस में पास कर दिया है, हमारे आर्ग्यूमेंट बंडल की फॉर्म में फ्रेगमेंट बी में पास कर दिया, राइट। अब गाइस इस चीज़ का ध्यान रखना, ये चीज़ पास तो कर दो आप, लेकिन इसकी थोड़ी सी लिमिटेशंस हैं। इन लिमिटेशंस क्या हैं, जैसे यहाँ पे आपने जो वैल्यू दी, राइट, की वैल्यू पेयर, दोनों के जो टाइप हैं वो हमेशा क्या होने चाहिए, सेम होने चाहिए। अब यहाँ पे क्या हो गया है गाइस, यहाँ पे आप देखोगे हमारा यहाँ पे इंट ले रहा है, यहाँ पे क्या है, स्ट्रिंग है, दोनों मैच नहीं हो रहे हैं, राइट। अब जब दोनों मैच नहीं होंगे, जब गाइस आप आर्ग्यूमेंट पास करोगे एंड जब ये देखेगा वो मिसमैच होगा, तो यहाँ पे क्या वैल्यू जाएगी, हमारी जीरो वैल्यू जाएगी। तो इस चीज़ का बहुत ज़रूरी है, जो हमारे आर्ग्यूमेंट हैं वो क्या है, दोनों जो आर्ग्यूमेंट हैं वो क्या है, मैच होने चाहिए, जो आप दे रहे हो और जो वहाँ से दूसरा हमारा जो फ्रेगमेंट है वो रिक्वेस्ट कर रहा है, दोनों क्या होने चाहिए, सेम होने चाहिए। अगर आपके सेम नहीं होंगे तो बेसिकली क्या हो जाएगी, आपकी वो आ जाएगा जीरो, आपका बेसिकली कोई भी पास नहीं होगी वैल्यू। नल भी आएगा एंड नल किस उसमें आएगा बेसिकली गाइस, अगर आप कोई ऐसी स्ट्रिंग वैल्यू दे रहे हो जिसमें वो वैल्यू मतलब आपने स्ट्रिंग वैल्यू वो करी नहीं है, डिफाइन ही नहीं करी, राइट, तो उस कंडीशन में हमारा क्या जाता है, नल जाता है। तो ये भी चीज़ हमारी क्या हो जाती है, फेल हो जाती है। अब गाइस यहाँ पे क्या होती हैं, लिमिटेशंस होती हैं थोड़ी किसकी, की वैल्यू पेयर की, जो हमारे बंडल में हम यूज़ करते हैं, थोड़ा सा रिस्की होता है राइट। एंड इसी की वजह से गाइस थोड़ी सी और प्रॉब्लमेटिक बात है, क्योंकि कई बार ऐसा होता है जो आपने पास करा एंड जो यूज़र की रिक्वायरमेंट है, राइट, वो सेम नहीं होती है। तो यहाँ पे जो एरर के चांसेस होते हैं वो थोड़े से क्या हो जाते हैं, ज़्यादा हो जाते हैं एंड थोड़ा सा ये क्या हो जाता है, रिस्की हो जाता है। तो इसी चीज़ को हम सेफ गार्ड करने के लिए कि जो हमारे आर्ग्यूमेंट एंड पेयर है, जो हमारे दोनों तरफ आर्ग्यूमेंट दे रहा है एंड लेगा, दोनों का मिसमैच ना हो एंड किसी भी तरीके से गड़बड़ होने के कोई चांसेस ही ना रहे, हम क्या यूज़ करते हैं यहाँ पे, सेफ आर्क्स यूज़ करते हैं। एंड सेफ आर्क्स क्या करता है, बेसिकली एक मीडिएटर का काम करता है गाइस, जो हमारी one fragment to another fragment जो क्या करता है हमारे आर्ग्यूमेंट्स को जब तक अगर मैच नहीं होंगे वो क्या नहीं करेगा, फॉरवर्ड ही नहीं करेगा। और जब वो फॉरवर्ड ही नहीं करेगा तो गाइस हमारी यहाँ पे कोई एरर की क्या नहीं रहेगी, कोई गलती होने के चांसेस भी नहीं रहेंगे। तो अब क्या इंप्लीमेंट कर लेते हैं गाइस, जो हमारे सेव आर्क्स हैं, सेव आर्क्स अपने इंप्लीमेंट कर लेते हैं किसमें, अपने एंड्रॉइड स्टूडियो में, एंड देख लेते हैं कि कैसे हमारे प्रोजेक्ट में जो हमारा बेसिकली एक्शंस हैं, राइट, क्योंकि गाइस मैंने जैसा आपको बताया सेव आर्क्स क्या करते हैं, क्योंकि हम जो आर्ग्यूमेंट भेजेंगे वो एक्शन के थ्रू भेजेंगे, one from one fragment to another fragment हम कैसे जा रहे हैं, एक्शंस के थ्रू जा रहे हैं, राइट। तो गाइस जब हमें एक्शन के थ्रू ही डेटा वैल्यू देनी है, राइट, तो मुझे उसमें आर्ग्यूमेंट पास करने पड़ेंगे। अभी तक हमने जो हमारे एक्शंस जा रहे थे वो क्या जा रहे थे, एम्प्टी जा रहे थे। तो अब हम उसमें क्या यूज़ करेंगे, सेव आर्क्स यूज़ करेंगे। तो अब किस पे चलते हैं, अपने एंड्रॉइड स्टूडियो पे चलते हैं एंड देख लेते हैं कि कैसे हम सेव आर्क्स इंप्लीमेंट करेंगे।